हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि सरिता का। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोग बिना स्किप किए हुए फुल एंजॉय करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले लग गए हैं पाइप बनाने के लिए, क्योंकि हम अपनी रसोई में बनाने वाले हैं धुआं रहित चूल्हा। तो धुआं रहित चूल्हा बनाने के लिए सबसे पहले पाइप की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर जो है टीना हमारा कट चुका था और कटने के बाद में बीच में लकड़ी डाल के, बराबर की लकड़ी थी हमारी मोटी, जिसे जो है बराबर कर लिया गया है ताकि ये हमारा पाइप जो है गोल एकदम पाइप की ही तरीके से बने, इधर उधर ना हो। तो बिल्कुल बन चुका है, इसको बराबर कर लिया गया है। उसके बाद में इसको तार से जो है बांध देंगे, क्योंकि दो पाइप हैं, दो टीने हैं इसमें, और इस टीने को खोलने के लिए कोई दिक्कत नहीं हुई थी, क्योंकि पहला जो टीना खोल रहे थे तो उसको जो है थोड़ा दाराज दे रहे थे और फिर हंसिए की सहायता से बहुत ही आसानी से खुल गया था। तो यहाँ पर जो है तार की सहायता से पूरे पाइप में थोड़ी-थोड़ी दूरी पर तार से बांध देंगे तो हमारा पाइप एकदम रेडी हो जाएगा। तो बीच-बीच में बांधने के बाद में इस तरीके से हमारा कुछ पाइप बनके तैयार हो चुका है। अब चलते हैं रसोई में। तो जहाँ पर हमारा पुराना चूल्हा था तो वहीं पर हम चूल्हा बनाएंगे, क्योंकि पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा था जो हमने जो है चूल्हा बनाया था उसको हटा दिया है। और यहाँ पर Mitti हमने, जैसे कि आप लोगों ने देखा था शुक्रवार को हमने भिगोया था, तो वो नांद में बाहर फूल रही है और वहीं से ले आएंगे। तो इस बार जो है चूल्हा हम बनाने वाले हैं ईंटों का। ईंटों का चूल्हा बनाएंगे तो ये ज़्यादा दिन तक टिकाऊ रहेगा। और इस बार जो है इस तरीके का चूल्हा बनाएंगे जिसमें जो है हमारी जलावन जो लकड़ियाँ होती हैं वो उनकी बचत होगी, कम लगेंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले Mitti ले आए हैं, पाइप भी हमारा तैयार हो चुका है, चूल्हा की नाप भी हमने ले लिया है।
तो इसको जो है Mitti मसल लेते हैं भूसा डालकर। भूसा डालने से मजबूत रहता है, टिकाऊ रहता है, जल्दी से चूल्हा फूटता नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहले Mitti को हमने सान लिया है और उसके बाद में Mitti भी हमारी तैयार हो चुकी, पाइप भी तैयार हो चुका है। यहाँ पर चूल्हा आधी दूरी पर हमने थोड़ा गहराई से खोद लिया है। उसके बाद में चिकनी Mitti जो हमने सानी है अभी, तो इसी को जो है इसी से चिकना कर देंगे, क्योंकि अभी खुरदरा टाइप में है, खोदा है ना इस वजह से। और इधर हमने जहाँ पर ये ऋण लगा रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी Mitti खोद देंगे ताकि जो है ऊपर से चिकना करते हुए हल्की Mitti हमारी ये पक्की वाली लगा देंगे, ताकि पुताई करते समय हमारे हाथों में लगने का भी डर ना रहे। तो इसी तरीके से लगा देंगे थोड़ा सा गैप करके, ताकि इधर जो हम अभी आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा और आप लोग बने रहिए वीडियो में, बहुत ही प्यारा वीडियो है। यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो उसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें ताकि मेरा भी थोड़ा सा सपोर्ट हो सके। और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारा जो है धुआं रहित चूल्हा आप लोगों को कैसा लगा। तो यहाँ पर जो है हमने रड़ भी बिछा लिया था और उसके बाद में ईंटें लगा दे रहे हैं। तो ईंटें लगाने के बाद में कुछ इस तरीके का हमारा चूल्हा तैयार हुआ है और इधर भी थोड़ा सा गैप हमने रखा है, तो इसको जो है बाद में बताएंगे। उसके पहले जो है ज़्यादा देर तक चूल्हा गर्म रखने के लिए ले आए हैं बालू। तो ये जब रेत डालेंगे हम इसमें तो चूल्हा जो है हमारा ज़्यादा देर तक तो जो है गर्म रहेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको ढलान की तरफ दे देंगे, जिधर हम आग जलाएंगे चूल्हा हमारा है उधर थोड़ा सा नीचा रखेंगे और जिधर पाइप लगाएंगे उधर ऊंचा कर देंगे। तो ढलान जैसे बनाई जाती है उसी तरीके से हमने बालू डाल दिया। उसके ऊपर से हल्की ये चिकनी Mitti लगा देंगे ताकि बालू हमारी इधर उधर ना हो। और चूल्हे की तरफ हमने थोड़ी सी बिल्कुल Mitti लगा दिया था गीली, ताकि बालू का ढलान बनाते समय बालू हमारी चूल्हे में ना आए। और फिर जो है ईंटों पर ये इस तरीके से कुछ Mitti की छबाई कर देंगे। छबाई करने के बाद में इसको चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है पूरा चूल्हा चिकना करने में थोड़ा सा टाइम लगा था। पूरे चूल्हे में चिकनी Mitti से बराबर हमको इस तरीके से करना था। और जब पूरा चूल्हा जो है हमारा चिकना हो गया था तो कुछ इस तरीके का दिख रहा था। उसके ऊपर से ये जब बर्तन की अपने हम नाप लेंगे, जैसे हमारे बर्तन घर में हैं छोटे बड़े जो डेली वाले चढ़ाने हैं, तो उन्हीं की नाप लेंगे, क्योंकि ज़्यादा बड़ा बनाने पर हमारे बर्तन भी नहीं रुकेंगे तो दिक्कत होगी। तो यहाँ पर जो है ये ले आए हैं, उसी पाइप की ऊपर का ढक्कन है, तो इस पर रख देंगे ताकि हम मिट्टी से ऊपर से लगा देंगे तो नीचे नहीं गिरेगी। तो इस तरीके से कुछ ऊपर भी रेड़ हमने रख लिया है, कुछ नीचे बिछाया था। तो अभी आप लोगों को बताएंगे कि नीचे क्यों बिछाया था और ऊपर ऊपर तो इसलिए लगाया है ताकि हमारी जो Mitti आ, Mitti का सधाव भी ले लेगी और बर्तन जो रखेंगे तो आसानी से रखते बन जाएगा। और इस चूल्हे में जो है हमारे बर्तन भी कम जलेंगे। कुछ इस तरीके का इस बार बना रहे हैं। और जो हमने रेत डाली है उससे हमारा देर तक चूल्हा गर्म रहेगा, जिससे हमारी लकड़ियाँ भी कम लगेंगी और खाना भी हमारा टेस्टी तो होगा ही और देर तक जो है गर्म भी रहेगा। आप जो है लगाते हैं पाइप।
नो नो ये गलत है, उल्टा लगाओ।
हाँ ठीक है अभी लगा।
ये गलत है, उल्टा लगाओ, उल्टा अच्छे उल्टा।
तो अंदर ये लोग जो है पाइप लगा रहे थे और हम बाहर आ गए हैं मिट्टी लेने पाइप में लगाने के लिए। और यहाँ पर जो है आज बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। आज का दिन है शनिवार, काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई। हमारे यहाँ शुक्रवार शाम से बारिश हो रही है और रविवार को भी सारा दिन बारिश हुई है। तो इधर हम आ गए हैं मिट्टी लेने और इसको मसल के रख लेंगे, यानी कि भूसा डाल के मिक्स कर लेंगे, सान लेंगे। और जहाँ से हमारा धुआं निकलता था, पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा है, जब छत पे जो है मिट्टी लगा रहे थे तो दीवार की तरफ हमारा जो है धुआरा नहीं है। हमारे यहाँ गांव में इसे धुआरा ही बोलते हैं, जहाँ से धुआं निकलता है। तो वो थोड़ा सा बीच में था और तो ये लोग बांध रहे थे ताकि जो है उस धुआरे से पाइप थोड़ा सा तिरछा करना पड़ रहा था, तो थोड़ा सा टाइम लगा था। तब तक इधर जो है मिट्टी हम लेकर के आए तो इधर इन्होंने बना दिया था ऊपर, तो अभी आप लोगों को दिखाएंगे। तो मिट्टी हमारी सन चुकी है और इसको जो है लगाना शुरू करते हैं पाइप में। और पाइप में हमने नीचे खपरे नहीं लगाया है, यहाँ पर जो कागजी ईंट होती है उसको लगा दिया है, क्योंकि हमारे पास खपरे नहीं थे तो कागजी ईंट हमने लगा दिया है, जिससे जो है हमारा पाइप जल्दी ख़राब ना हो।
ओए प्यारी मम्मा।
हाँ हाँ भाई, आप भी तो प्यारे हो।
मम्मा प्यारी ना अगलो उनका बाबू क्या करो तुम प्यारी मम्मा,
और दादा मेरा प्यारा बाबू।
मम्मा तुम पीछे कर, काम कर लो, ये मैं प्यारा।
तो पाइप में मिट्टी हमने लगा दिया है और इसको जो है चिकना कर देंगे। और धीरे धीरे जो है थोड़ा सा तबीयत ख़राब है इस वजह से ऊपर तक नहीं लगाया है, नहीं तो फिर पूरी पाइप में इस तरीके से मिट्टी लगा देंगे तो पुताई करने पर बहुत अच्छा लगेगा।
तो पूरे चूल्हे की जो है पाइप हमने चिकना कर दिया है। अब जो है पूरा चूल्हा इस तरीके से हल्का सा पानी लगा करके इसको चिकना कर देंगे। और काफ़ी बहनों ने हमारी पिछली वीडियो में कमेंट किया था कि आपने उस चूल्हे को उस चूल्हे को क्यों हटा दिया। बहुत ही अच्छा चूल्हा था, जब आप पुताई करती थी तो आपका चूल्हा बहुत ही अच्छा लगता था पुताई करते समय। तो आप लोग परेशान ना होइए, ये चूल्हा बिल्कुल उसी तरीके से बन गया है कि केवल इसमें इतना है, अब हमारा धुआं जो धुआं की वजह से हमारी रसोई में ऊपर ऊपर काली हो जाती थी तो वो काली नहीं होगी, बस इतना फ़र्क हुआ है। बाकी वो भी चूल्हा हमारा इसी तरीके का था और सिर्फ जो है उसमें पाइप नहीं लगा था। तो यह चूल्हा भी आप लोगों को उम्मीद करती हूँ बहुत ही पसंद आया होगा, क्योंकि हमने इसमें बहुत मेहनत किया है। तो देखिए आप लोगों को कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ पर जो है थोड़ी सी नीचे जो जगह दिख रही है जहाँ पर हमने रड़ बिछाई थी, तो इधर से हवा जाएगी तो सीधा पाइप में ही धुआं जाएगा। तो नीचे चूल्हा हमारा चिकना हो गया था, फिर आ गए थे छत पे और अब थोड़ा सा बारिश थमी हुई है तो छत पर देखने आ गए हैं। वैसे नीचे हमारा जब काम चल रहा था तो बारिश ही हो रही थी। तो यहाँ पर जैसे देखा तो मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था और हमारा पहले का जो धुआरा था उसमें ज़्यादा गैपिंग थी, तो इस वजह से आज हमने इसमें सीमेंट नहीं लगवाया है और इसको जो है बहुत जल्द ही जैसे ही बारिश रुकेगी तो हम इसको इसमें सीमेंट लगा देंगे ताकि धुआरे से पानी नीचे ना आए। और वैसे जो है अभी पाइप में हमने कोई छत यानी छतरी नहीं लगाया है ताकि पाइप में पानी ना जाए, क्योंकि बारिश हो रही थी तो हमको वो छतरी जिससे हम धुआरा अपना बंद करते हैं उसी को पाइप के ऊपर और धुआरे पर ही रख दिया है। तो यहाँ पर ये वाला जो छिद्र है इससे क्या करेंगे, जैसे थोड़ी बहुत धुआं से राखी वगैरह जमेगी और हवा जरा सी भी इससे भी लगेगी तो धुआं हमारा पाइप में ही जाएगा। और अब यहाँ पर शाम का टाइम है तो जला लेते हैं चूल्हा। तो देखिए सबसे पहले चूल्हा जल चुका है, कढ़ाई रख देंगे और यही दो बर्तन हमारे यहाँ ज़्यादा चढ़ाए जाते हैं।
तो धुआं रहित चूल्हा हमारा बन के तैयार हो चुका है और इधर हमने आग भी जलाया है, क्योंकि इसको मौसम तीन दिन से हम इसकी रास्ता देख रहे थे कि मौसम अगर थोड़ा सा कम हो यानी बारिश ना हो तो ये सूख जाए, लेकिन सूख नहीं रहा था। तो इसी वजह से आज हमने वीडियो नहीं डाली थी क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और हमारा चूल्हा कैसा लगा। अगर चूल्हा जरा सा भी पसंद आ गया हो तो एक लाइक जरूर कर देना, बिना लाइक किए हुए मत जाना क्योंकि बहुत मेहनत किया है हमने।
और जो है अब हमारी रसोई काली नहीं होगी क्योंकि धुआं सारा ऊपर जा रहा है। और ऊपर जो है हम गए थे से यानी कि सिर्फ थोड़ा सा काम रह गया है क्योंकि बयाला है ज़्यादा और सीमेंट लगाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तब तक जो है बारिश होने लगी। तो तीन दिनों से हम इसी की रास्ता देख रहे थे कि बारिश जो है थम जाए तभी हम जो है इसका काम करते हैं, लेकिन वो हमारा छत पर वाला थोड़ा सा काम रह गया है। और छतरी जो है रख आए हैं ताकि पाइप में पानी ना आए। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करती हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें ताकि थोड़ा सा मेरा भी सपोर्ट हो सके। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। तो दीजिए मुझे इजाज़त, तब तक की नमस्कार दोस्तों।